आज के इस लेक्चर में हम लोग BNS के अंदर यानी भारतीय न्याय संहिता 2023 के अंदर सेक्शन 113 और 147 के बीच के डिफरेंस को जानेंगे। देखिए, ये जो सेक्शन 113 है BNS के अंदर, ये नया सेक्शन ऐड हुआ है जो डील करता है Terrorist Act के ऊपर। तो ये पहले Terrorist Act का कोई ऑफेंस IPC के अंदर नहीं था। इसको हम लोग कंपेयर करेंगे सेक्शन 147 से। ये 147 जो है डील करता है waging war against the government of India. ये सेक्शन IPC के अंदर पहले मौजूद था। ये सेक्शन 147 जो है IPC के अंदर आपको सेक्शन 121 के अंदर मिल जाएंगे। अब इसके अंदर जाने से पहले सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि टेररिस्ट होता कौन है। उसके साथ साथ अभी तक इंडिया के अंदर टेररिस्ट को किस एक्ट के अंदर चार्ज किया जा रहा था। आइए देखिए, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि टेररिस्ट कौन होता है। अगर हम लोग कैम्ब्रिज डिक्शनरी को देखें तो वो ये कहता है कि टेररिस्ट वो होता है someone who uses violent action, अगर कोई वॉयलेंट एक्शन को यूज करता है, यानी टेररिस्ट वो होता है जो एक तरीके से टेरर क्रिएट करता है आवाम के अंदर, या जिसके वजह से, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमारा इंडिया है तो हमारे इंडिया की सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी, यूनिटी को थ्रेट होता है। और वो इंसान ये टेरर क्यों इस्तेमाल करता है? किसी पॉलिटिकल पर्पस के लिए। देखिए, अब ये तो एक जनरल डेफिनेशन हो गई टेररिस्ट की, लेकिन जब हम लोग हिस्ट्री उठा के देखते हैं तो हम लोग हिस्ट्री में कई ऐसे एग्जाम्पल पाते हैं जहां पे कई बार ऐसे लोगों को टेररिस्ट कहा गया है या टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया गया है जो अपने देश के लिए ही लड़ रहे थे, अपने देश के हित के लिए ही लड़ रहे थे। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जिस वक्त ब्रिटिशर्स जो है इंडिया के अंदर रूल कर रहे थे तो उस वक्त भगत सिंह बहुत सारी रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज कर रहे थे ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, ताकि वो इंडिया को इंडिपेंडेंस दिला सके। तो जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने भगत सिंह को टैग दे दिया था कि ही इज अ टेररिस्ट। आज भी यूके के हिस्टोरियन जो है भगत सिंह को टेररिस्ट मानते हैं। अब जो लोग ब्रिटिशर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अग्री करते हैं तो वो भगत सिंह को टेररिस्ट मानेंगे, लेकिन जो लोग इंडियंस के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्री करते हैं या जो भगत सिंह का पॉइंट ऑफ व्यू था कि भारत देश को अंग्रेजों से आजादी मिलनी चाहिए, वो भगत सिंह को हीरो मानेंगे। तो आप देखिए सेम पर्सन है, लेकिन नजरिया अगर बदल बदल दिया जाएगा तो वही इंसान टेररिस्ट बना जा रहा है, और अगर दूसरा नजरिया कर दिया जाएगा तो वही इंसान हीरो बना जा रहा है। उसी तरीके से दूसरा एग्जाम्पल आप देखिए नेल्सन मैंडेला के केस में, नेल्सन मैंडेला को कई गवर्नमेंट ने कहा कि ही इज अ टेररिस्ट। जिस वक्त वो स्ट्रगल कर रहे थे अपार्थाइड के अगेंस्ट, तो उनको टेररिस्ट बना दिया गया और उनको रॉबिन आइलैंड के अंदर 25 से 27 साल तक कैद कर दिया गया। फिर बाद में उसी इंसान को नोबेल प्राइज मिलता है पीस के लिए। आप इमेजिन करिए, जो इंसान टेररिस्ट है उसको नोबेल प्राइज मिल रहा है पीस के लिए, और फिर बाद में वो प्रेसिडेंट बन रहा हो साउथ अफ्रीका। आइए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए, इंडिया के अंदर जो टेररिस्ट होते हैं अभी तक उनको किस लॉ के अंदर चार्ज किया जाता है? उनको चार्ज किया जाता है यूएपीए के अंदर 1967। ये कौन सा लॉ है? अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट 1967। इसके अंदर अभी रिसेंटली 2019 के अंदर अमेंडमेंट भी किया गया है।
इसके अंदर जो गवर्नमेंट है, मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो किसी भी इंडिविजुअल को, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को डिजिग्नेट कर सकता है, डिक्लेयर कर सकता है कि ये ऑर्गेनाइजेशन या ये इंडिविजुअल टेररिस्ट है। और देखिए अब इंडिया के अंदर नियरली बयालीस ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनको डिजिग्नेट किया गया है एज अ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। इसके अंदर बहुत सारी आती हैं, जैसे बब्बर खालसा आती है, उसके साथ साथ एल टी टी ई आती है, Liberation Tiger of Tamil Eelam terrorist organisation है, Communist Party Maoist terrorist organisation है, Lashkar Taiba terrorist organisation, I S I L, al Qaeda terrorist organisation. ये बयालीस ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट है जिसको इंडिया के अंदर as a terrorist organisation designate किया गया है। आइए अब हम लोग इन दोनों को कंपेयर करते हैं, Terrorist Act और waging war against the government of India को एक एक करके देखते हैं हम लोग। अब सबसे पहले डेफिनेशन वाला पार्ट देखते हैं। देखिए Terrorist Act को जैसा भी हम लोगों ने देखा कि नया सेक्शन ऐड हुआ है सेक्शन 113 BNS के अंदर, तो इस 113 BNS के अंदर Terrorist Act को डिफाइन किया गया है और ये सेक्शन डील करता है Terrorist Act के ऊपर। वहीं पे waging war against the government of India, ये सेक्शन 147 में आ गया है जो पहले 121 हुआ करता था। ये प्रोवाइड करता है for the punishment for waging war. Waging war को डिफाइन नहीं कर रहा है, खाली ये पनिशमेंट बताता है कि कोई इंसान वॉर वेज करता है या अटेम्प्ट करता है या भले ही उसका Abetment करता है, ये तीनों चीजें एक ही सेक्शन के अंदर है। यानी किसी ने वॉर कर दिया या उसका अटेम्प्ट किया या अबेट किया, तो तीनों एक ही सेक्शन के अंदर पनिशेबल बनाया गया है। ठीक है, तो ये 147 BNS के अंदर आता है। दूसरा, intent and purpose. Terrorist Act और waging war against the government of India के अंदर इंटेंट और पर्पस क्या होता है। देखिए इसके अंदर जो Terrorist Act के अंदर जो इंटेंट होता है वो इंटेंट होती है कि भारत की यूनिटी, यानी भारत की जो एकता है, जो लोग यहाँ पे यूनाइट होकर रह रहे हैं तमाम धर्म के लोग अलग-अलग, उसके साथ साथ भारत की जो इंटीग्रिटी है, यानी इंटीग्रिटी भारत का जो एक एरिया है, भारत के जो स्टेट्स हैं वो सारे मेंटेन रहे, ऐसा ना कोई स्टेट अपने से अलग होने की कोशिश करे। भारत की यूनिटी को, इंटीग्रिटी को, सॉवरेनिटी, सॉवरेनिटी मतलब कि इंडिया खुद अपने आप को गवर्न करता है, कोई भी बाहर की पावर जो है इंडिया की गवर्नेंस में इंटरफेयर नहीं कर सकती है, हम खुद अपने आप को गवर्न कर सकते हैं। सॉवरेनिटी को, भारत की सिक्योरिटी को ऑफ इंडिया और इंटिमिडेट द जनरल पब्लिक। तो भारत की जो यूनिटी, इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी या सिक्योरिटी ऑफ इंडिया को थ्रेट करे, या जो जनरल पब्लिक है उसको थ्रेट करे, या पब्लिक जो ऑर्डर है उसको डिस्टर्ब करे, ये इंटेंट और पर्पस होती है Terrorist Act के अंदर। लेकिन अगर हम लोग waging war against the government of India देखें तो वेजिंग वॉर, क्योंकि ये वॉर किसके अगेंस्ट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए। तो यहाँ पे जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए है तो मतलब क्या है, इंटेंट क्या है कि जो गवर्नमेंट अभी बैठी हुई है इसको डीस्टेबलाइज कर दें, उस गवर्नमेंट को डीस्टेबलाइज कर दें या उस गवर्नमेंट को ओवरथ्रो कर दें। तो ये लड़ाई जो है ये गवर्नमेंट के अगेंस्ट है, waging war against the government of India. ठीक है, जिस तरीके से एक इंसान अपने आप को प्रिजर्व कर सकता है, अपने सेल्फ डिफेंस में लड़ सकता है, उसी तरीके से गवर्नमेंट को ये अधिकार है कि वो अपने आप को प्रिजर्व कर सकता है। ठीक, टारगेट ऑफ द क्राइम। अब देखिए Terrorist act के अंदर जो आमतौर पे टारगेट्स होते हैं वो कौन-कौन होते हैं? सिविलियंस हो गए, कहीं बम विस्फोट करना, किसी को मारना, पब्लिक प्लेसेस हो गए, aiming for the maximum casualties, ज्यादा कैजुअलिटीज के ऊपर फोकस करना, उसके साथ साथ पब्लिक फियर बनाना, पब्लिक जो है एक डर बनाना। वहीं पे अगर हम लोग देखें waging war against the government of India, तो जो टारगेट होता है वो क्या होता है? स्टेट होता है या गवर्नमेंट होती है, ठीक है। ये जो टारगेट होता है, इस टारगेट के अंदर क्या करना चाह रहा होता है वो इंसान? वो चाहता है to weaken the government's control, जो गवर्नमेंट का कंट्रोल है उसको कमजोर कर दिया जाए, गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज कर दिया जाए, उसके पावर को अंडरमाइन कर दिया जाए, ठीक है। लोगों को लगने लगे कि ये गवर्नमेंट फिट नहीं है, अंडरमाइन द अथॉरिटी और थ्रेटन इट्स एग्जिस्टेंस, तो यानी स्टेट गवर्नमेंट को ही थ्रेट किया जाता है, इसके अंदर टारगेट होता है। अब वो कैसे किया जाता है? कॉन्स्पिरेसीज करके, रिबेलियंस करके, यानी कोई संगठन तैयार कर ली, कुछ ऑर्गेनाइजेशन बना ली, कुछ लोग इकट्ठा हो गए, उनका टारगेट क्या है कि हमें गवर्नमेंट से लड़ना है। जैसे आप इसके लिए बेस्ट एग्जांपल देखेंगे नक्सलाइट्स। नक्सलाइट्स आप देखिए उनकी मेन लड़ाई भारत गवर्नमेंट है, उसी से वो लड़ते हैं, ठीक है। आगे देखिए क्या क्या मेथड का इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए Terrorist act के अंदर अब सेक्शन 113 जो है, सेक्शन 113 BNS के सबसेक्शन 1 में ऑलरेडी बता दिया गया है कि Terrorist act को करने के लिए क्या-क्या मींस का इस्तेमाल किया जाता है, क्या जरिए का इस्तेमाल किया जाता है। तो उसके अंदर जैसे बता दिया गया बॉम्ब हो सकता है, डायनामाइट हो सकता है, एक्सप्लोजिव सब्सटेंस हो सकता है, इन्फ्लेमेबल सब्सटेंस हो सकता है, फायर आर्म्स हो सकता है, लीथल वेपन्स हो सकता है, पॉइजनस और नॉक्शियस गैसेस हो सकती हैं, या दूसरे केमिकल और दूसरे सब्सटेंस का इस्तेमाल किया जा सकता है Terrorist act को करने के लिए, ठीक है। तो ये मेथड इस्तेमाल किया जाता है Terrorist act के लिए, 113 BNS में बता दिया गया है। उसी के साथ साथ जो waging war against the government of India है, इसके सेक्शन में कोई मेथड की बात नहीं करी गई। इसके अंदर जैसे किस तरह की चीजें आ सकती हैं, जैसे armed rebellion, violent uprising, government के अगेंस्ट एक रिबेलियन बना लेना, हथियार उठा लेना और इकट्ठा हो जाना, तो जैसे ग्रुप तैयार कर लेना, बहुत सारी जैसे इंडिया के अंदर ऑर्गेनाइजेशन को डिजिग्नेट कर दिया गया, उल्फा, मॉइस्ट, अलकायदा, तो इस तरह की बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस को इंडियन गवर्नमेंट ने डिजिग्नेट किया, किस पर्पस के लिए कि हमें इनसे थ्रेट है, ठीक है। तो includes organising armed rebellion, conspiracy to wage war और any direct action against the states authority और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज। इसके बाद अब मेथड हम लोगों ने जान लिया कि टेररिस्ट किस तरह के मेथड का इस्तेमाल करता है। अब ये मेथड इस्तेमाल करने के बाद वो करता क्या है, वो करता क्या है Terrorist act के लिए इसी सेक्शन के अंदर यानी सेक्शन 113 BNS के अंदर बता दिया गया है कि वो करता क्या है। तो बता दिया गया है वो कॉज करता है, यानी वो करता है, या लाइकली टू कॉज, या तो वो कर रहा है या तो जो वो कर रहा है उससे ये चीज हो सकती है। क्या हो सकती है? जैसे मान लीजिए कि वो किसी को मार डाल रहा है, या जो काम कर रहा है उससे कोई मर सकता है, या इंजरी पहुँच रही है किसी को, या इंजरी पहुँच सकती है। उसके साथ साथ लॉस ऑफ डैमेज और डिस्ट्रक्शन ऑफ प्रॉपर्टी, या प्रॉपर्टी को नुकसान पहुँच रहा है, या उसके साथ साथ डिसरप्शन ऑफ एनी सप्लाईज और सर्विसेज, कोई बहुत इंपॉर्टेंट सप्लाई है उस चीज की, उसको रोक देना, उसको डिसरप्ट कर देना, डैमेज करना भारत की जो मॉनेटरी स्टेबिलिटी है, मान लीजिए कि कोई काउंटरफीटिंग करेंसीज बना देना ताकि भारत की जो मॉनेटरी स्टेबिलिटी है वो खराब हो जाए, प्रोडक्शन और स्मगलिंग और circulation of counterfeit Indian paper, currency और कॉइन और एनी अदर मटेरियल। उसके साथ साथ डैमेज और destruction of any property in India और in a foreign country used, used और intended to be used for the defence of India, जो इंडिया के डिफेंस के लिए इस्तेमाल की जा सकती है उसको नुकसान पहुँचा देना मान लीजिए। उसके साथ साथ over of by means of criminal force और the show of criminal force, intimidate करना, यानी जो मान लीजिए कि पब्लिक फंक्शनरीज हैं उनको ओवर ऑ करना क्रिमिनल फोर्स से डरा के, थ्रेट करके। उसके साथ साथ किसी को डिटेन करना, किडनैप करना, एबडक्ट करना, जैसे किसी को डिटेन कर लिया, किडनैप कर लिया, पकड़ लिया ताकि अपनी मांग करवा सकें, अपनी मांग रख सकें गवर्नमेंट के सामने, ठीक है। तो कंपेल करना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को या कोई स्टेट गवर्नमेंट को या government of any foreign country और एनी इंटरनेशनल और इंटर, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन और any other person to do और abstain from doing any act, ठीक है। उसके साथ साथ waging war against the government of India के अंदर क्या है, means and method is not provided. वहीं पे waging war against the government of India के अंदर मींस और मेथड नहीं बताया गया है कि क्या मींस होगा, क्या मेथड होगा। और waging war against the government of India के अंदर जरूरी नहीं है कि किसी इंसान ने वॉर वेज ही कर दिया हो, अगर किसी ने अटेम्प्ट भी किया है, अगर किसी ने उसके लिए Abetment भी किया है, वो भी लाइबल हो जाएगा। तो इवन अटेम्प्टिंग टू कमिट और abetting to commit is punishable under the same section. उसके साथ साथ अगर हम लोग पनिशमेंट की बात करें तो पनिशमेंट के लिए पूरी लंबी लिस्ट है। इस Terrorist Act यानी सेक्शन 113 BNS का जो इसके सब सेक्शन 2 से सब सेक्शन 7 के बीच में पनिशमेंट बताई गई है अलग-अलग सर्कमस्टांसेस में कि क्या पनिशमेंट होगी Terrorist Act की, ठीक है। उसके साथ साथ तो waging war against the government of India के लिए जैसा कि अभी हम लोगों ने जाना कि जो 147 है उसके अंदर बता दिए गए कि अगर कोई वॉर वेज करता है, उसका कोई अटेम्प्ट करता है, कोई अबेट करता है, सेम सेक्शन के अंदर लाइबल है।
के लिए।
उसके बाद आगे के कुछ सेक्शंस के अंदर बता दिया गया है कि अगर कोई प्रिपरेशन करता है, लोगों को कलेक्ट करता है, तो उस जगह पे कौन सी सजा चलेगी, ठीक है। अब ये जो 113 था BNS, ये जो सेक्शन 113 है BNS, इसके अंदर एक नई चीज ऐड कर दी गई है, एक्सप्लेनेशन में इस बात को क्लियर कर दिया गया है कि for the removal of doubts, It is hereby declared that the officer not below the rank of superintendent of police shall decide कि जो ऑफिसर होगा not below the rank of superintendent of police, वो ये डिसाइड करेगा, किस चीज को डिसाइड करेगा, whether to register the case under this section, कि अगर कोई Terrorist Act करता है तो उसका जो ऑफेंस है इस सेक्शन के अंदर रजिस्टर करना है, और under the Unlawful Activities Prevention Act या यूएपीए के अंदर, जो अभी हम लोगों ने देखा था कि टेररिस्ट को अभी तक किस एक्ट के अंदर चार्ज किया जाता है। आई होप कि आप लोगों को क्लैरिटी मिल गई होगी कि Terrorist Act और waging war against the government of India में क्या फर्क है।